नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं class 12 chapter number 7 integral chapter से सुपर शॉर्टकट ट्रिक्स। इस वीडियो सीरीज में हम हर एक वीडियो में एक एक ट्रिक्स है वो डिस्कस करेंगे। वो सारी ट्रिक्स ऐसी होगी जो आप मैक्सिमम क्वेश्चंस में अप्लाई कर पाएंगे। ये सारी ट्रिक्स जो हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं ये वो सारी ट्रिक होगी जिससे आप मिनिमम टाइम में क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। एंड हर एक वीडियो में हम ट्राई करेंगे कि मैक्सिमम क्वेश्चन सॉल्व करें ताकि वो ट्रिक बहुत अच्छी तरीके से आपके माइंड में सेट हो जाए। जब भी आप क्वेश्चन को देखें तो तुरंत समझ पाए कि इसमें कौन सी वाली ट्रिक लगेगी और वो समझने के बाद वो आप एक्यूरेटली अप्लाई भी कर पाएंगे। So without wasting time let's get started. चलिए, तो सबसे पहले मैं एक्सप्लेन करता हूं ट्रिक क्या है और उसके बाद हम करेंगे क्वेश्चन। तो सबसे पहले कंडीशंस देखिए, ट्रिक्स में हर बार क्या होता है, कंडीशंस आ रही है ना, उसको देखना और समझना बहुत जरूरी है। सबसे पहली condition, limit should be from 0 to pi by 2। Second is function should be sin x and cos x only. Third condition, दोनों के बीच में मल्टीप्लिकेशन होना चाहिए, पावर में कुछ भी हो सकता है, लेकिन ध्यान रखना है कि n and m should be natural number. एक बार फिर से Definite integration होना चाहिए, लिमिट 0 टू पाई बाई 2 होना चाहिए, साइन कोस का प्रोडक्ट होना चाहिए, दोनों का पावर कुछ भी नेचुरल नंबर हो सकता है। तो इसमें दो टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, एक जिसमें m n इवन होंगे और दूसरा जिसमें m n दोनों, मतलब m एंड n इवन नहीं होंगे। समझ गए? मतलब कि दो अलग अलग टाइप के केस है, एक में m एंड n दोनों पावर से ना वो इवन होगी और दूसरे वो सारे केस जिसमें दोनों इवन नहीं होगी, एक इवन ओड, ओड इवन या ओड ओड है तो भी चलेगा। तो पहले हम दूसरा वाला केस देखते हैं जिसमें दोनों एक साथ इवन नहीं होनी चाहिए। जैसे कि as for example 0 to pi by 2, सबसे पहले मैं लेता हूं साइन का क्यूब एंड कोस का स्क्वायर। एक पावर जो है ना वो ओड है और दूसरी पावर इवन है, ठीक है। आ, अब इसको अगर इंटीग्रेट करना है तो क्या करना है, बहुत सिंपल है। ये जो साइन के ऊपर पावर है ना, इससे एक कम नंबर सोचना है और उसके बाद alternate number, alternate natural number इससे कम जितने भी है वो सारे लेने हैं। अल्टरनेट मतलब एक छोड़ के, तो 2 के बाद 1 को छोड़ देंगे तो 0 आ जाएगा और वो नेचुरल नंबर है नहीं, तो इसमें सिर्फ 2 ही आएगा। उसके बाजू में यहाँ पे है 2, 2 से छोटा नंबर सोचना है 1, 1 आ जाए वहां पे खत्म बात।
उसके बाद इन दोनों का सम देखना है, पावर का सम थ्री प्लस टू फाइव, तो फाइव से स्टार्ट करना है और अल्टरनेट नंबर लिखना है एक एक छोड़ के। तो फाइव के बाद फोर नहीं लिखना है, थ्री के बाद टू नहीं लिखना है, वन, बस दैट्स इट। ये आपका आंसर है टू बाई फिफ्टीन। क्लियर? एक और क्वेश्चन देखते हैं, इवन ऑड वाला। Zero to pi by two, sine का पावर पहले वाले में थ्री था, अब फाइव ले लेते हैं एंड कोस का पावर लेते हैं फोर। देखिए अभी भी एक नंबर इवन है और एक ऑड है। पहले वाले में थ्री टू था, इस बार फाइव एंड फोर है। तो क्या करेंगे, ध्यान से देखिए एक बार फिर से, फाइव जो है ना उससे एक छोटा नंबर लिखना है, उसके बाद एक एक नंबर छोड़ के, फाइव के बाद थ्री छोड़ के टू, टू के बाद वन छोड़ के जीरो तो लिखना नहीं है, दैट्स इट। फिर ये नंबर देखना है फोर, इससे एक छोटा नंबर लिखना है, उसके बाद एक एक छोड़ के नंबर्स लिखते जाने हैं। एंड डिनोमिनेटर में दोनों का सम करना है, five plus four nine, so nine से लिखना है एक एक नंबर छोड़ के, नाइन सेवन फाइव फोर नहीं थ्री टू नहीं वन। सो ये थ्री से थ्री कट हो जाएगा और अब ऊपर सारे इवन है नीचे सारे ऑड है तो कुछ नहीं होगा। सो फोर टू ज़ एट एंड डिनोमिनेटर में अगर मैं प्रोडक्ट करूँ तो नाइन इंटू सेवन फाइव ज़ा thirty five, three one five. So eight divide by three one five is the correct answer. एक और देखते हैं ओड इवन वाला example, zero to pi by two, sine का पावर मान लेते हैं सेवन एंड कोस का पावर ले लेते हैं, और जरूरी नहीं कि साइन का पावर ही ग्रेटर हो, आ, साइन का पावर लेस भी हो सकता है। चलिए एक ऐसा एग्जांपल ले लेते हैं जिसमें साइन क्यूब है और कोस का पावर सिक्स है। ठीक है, ध्यान से सुनना, साइन का पावर है थ्री, थ्री से एक छोटा नंबर लिखना है, उसके बाद अल्टरनेट नंबर एक एक छोड़ के, तो टू के बाद वन है, बात खत्म, वन को तो छोड़ना है, फिर जीरो तो ले नहीं सकते, सिर्फ नेचुरल नंबर ही लेने हैं। इनटू ये है सिक्स, सिक्स से सिक्स से छोटा एक नंबर फाइव, उसके बाद अल्टरनेट फोर छोड़ के थ्री, टू छोड़ के वन, ऐसे। और डिनोमिनेटर में क्या करना है, दोनों का सम सिक्स प्लस थ्री नाइन, और नाइन से ही स्टार्ट करना है। न्यूमरेटर में अगर देखें तो एक कम से स्टार्ट करते हैं, डिनोमिनेटर में जो सम आए वहीं से स्टार्ट करना है। नाइन के बाद एट छोड़ के सेवन, सिक्स छोड़ के फाइव, फोर छोड़ के थ्री, टू छोड़ के वन। क्लियर? तो अगेन थ्री थ्री कट, इस बार फाइव फाइव भी कट, और आपका आंसर होगा टू और नाइन सेवन जा अरे बाप रे, नाइन सेवन ज़ा भी भूल गया, सिक्सटी थ्री, यस। तो ये आपका आंसर है। क्लियर? चलिए एक और केस देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। इसमें थोड़ा चेंज कर देते हैं, इवन ऑड कर देते हैं। तो साइन का पावर अगर मान लीजिए कि इवन है और कॉस का पावर ऑड है, तो भी प्रोसेस सेम ही रहेगा। ध्यान से देखिए, ये पावर फोर है ना, इसे एक छोटा नंबर लेना है, उसके बाद अगर ये ऑड है तो सारे ऑड नंबर लिखने हैं, थ्री के बाद वन। फाइव है तो फाइव से छोटा एक नंबर, उसके बाद सारे अल्टरनेट नंबर्स का प्रोडक्ट। दोनों का सम फाइव प्लस फोर नाइन। अब नाइन से ही स्टार्ट करना है और सारे अल्टरनेट नेचुरल नंबर लिखने हैं, तो नाइन के बाद सेवन, फाइव, फोर नहीं थ्री, टू नहीं वन। क्लियर? तो अब एक थ्री से थ्री कट हो जाएगा। अब ऊपर है फोर टू ज़ा एट और नीचे है nine into seven into five which is three one five. Clear? एक और देखिए, zero to pi by two, sine का पावर इवन ले रहे हैं शायद हम, यस, थोड़ी बड़ी पावर लेते हैं सिक्स एक्स एंड कोस का पावर ले लेते हैं थ्री। तो ध्यान से देखिए, बार बार वही चीज कर रहे हैं हम। सिक्स है ना, उससे एक छोटा नंबर लेना है फाइव, उसके बाद alternate number three and one. Two है तो उससे एक छोटा नंबर टू, उसके बाद अल्टरनेट नंबर कोई नहीं बचेगा। फिर दोनों का sum six plus three nine, nine से ही स्टार्ट करना है, nine seven five three two one. तो थ्री से थ्री कट, फाइव से फाइव कट और आंसर रहेगा वन बाई सिक्सटी थ्री। एक और देखिए, इवन ऑड वाला last, zero to pi by two, sine का पावर है फोर एंड कोस का पावर है सेवन। तो क्या करना है, फोर जो है ना फोर, उससे एक छोटा नंबर और उसके बाद अल्टरनेट नंबर का प्रोडक्ट। सेवन जो है ना उससे एक छोटा नंबर, उसके बाद अल्टरनेट नंबर सिक्स फोर टू, और डिनोमिनेटर में दोनों का सम सेवन प्लस फोर इलेवन, और इलेवन से ही स्टार्ट करना है। न्यूमरेटर में छोटे नंबर से, डिनोमिनेटर में वही सम जो आए ना उसी नंबर से स्टार्ट करना है। Eleven nine seven five four three and one. अब अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे थ्री से थ्री कट हो जाएगा, फोर एंड टू तो कट होगा नहीं, इधर थ्री टू ज़ा सिक्स एंड थ्री थ्री ज़ा नाइन, और कुछ कट नहीं होगा। न्यूमरेटर में आएगा टू टू ज़ा फोर, फोर ज़ा सिक्सटीन, और डिनोमिनेटर में सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, into three, one zero five into eleven, one one five five, ये आंसर होगा। क्लियर? अब देखते हैं कि दोनों ओड है तो क्या करना है। Limit zero to pi by two का ही होना चाहिए, साइन एंड कॉस दो ही फंक्शन होने चाहिए दोनों का प्रोडक्ट, और अगर पावर दोनों का मान लीजिए ओड है तो भी वही करना है जो अब तक करते आ रहे थे। फाइव से छोटा एक नंबर लेना है फोर, फिर अल्टरनेट नंबर का प्रोडक्ट। सेवन से छोटा एक नंबर सिक्स और फिर सारे अल्टरनेट नंबर का प्रोडक्ट। डिनोमिनेटर में दोनों का सम सेवन प्लस फाइव ट्वेल्व, और ट्वेल्व से ही स्टार्ट करना है और सारे अल्टरनेट नंबर का प्रोडक्ट। तो टू से टू गया, फोर से फोर गया, अरे वाह, सिक्स से सिक्स गया, फोर टू ज़ा एट से एट गया, and one by one twenty is the correct answer. एक और ट्राई करते हैं, question number eight, zero to pi by two, दोनों ओड नंबर, साइन का क्यूब एंड कोस का भी चलो क्यूब है तो भी चलेगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो थ्री से छोटा एक नंबर, उसके बाद अल्टरनेट नंबर कोई नहीं बचेगा, थ्री से छोटा एक नंबर, उसके बाद अल्टरनेट नंबर कोई नहीं बचेगा। थ्री प्लस थ्री का सम सिक्स, सिक्स से ही स्टार्ट करना है और सिक्स फोर टू गया और टू गया। So answer is one by twelve. एक और ले लेते हैं, zero to pi by two, sine का पावर है फाइव एंड कॉस का पावर है नाइन। चलो थोड़े बड़े पावर्स लिए, फाइव से एक छोटा नंबर फोर, उसके बाद अल्टरनेट नंबर नाइन से एक छोटा नंबर, उसके बाद अल्टरनेट नंबर का प्रोडक्ट एंड दोनों का सम नाइन प्लस फाइव फोर्टीन, और फोर्टीन से ही स्टार्ट करना है और अल्टरनेट नंबर का प्रोडक्ट करना है। चलिए तो टू गया, फोर गया, सिक्स भी गया, एट भी गया, एंड फोर टू ज़ा एट से तो नहीं चलेगा, बट फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व एंड फाइव टू ज़ा ट्वेल्व। चलो तो न्यूमरेटर में हो गया है वन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन और टू वन जीरो होना चाहिए, fifteen into fourteen, yes right, तो ये होगा आंसर। तो अभी तक हम नाइन क्वेश्चंस देख चुके हैं जिसमें हमने even odd, odd even and odd odd, ये तीन टाइप के क्वेश्चन देखे। अब बात करते हैं, इसमें थोड़ा सा चेंज आएगा अगर दोनों पावर इवन है तो। देखिए zero to pi by two, मान लीजिए साइन का पावर फोर है एंड कोस का पावर सिक्स है। इस बार आप देखिए साइन एंड कॉस दोनों का पावर इवन है तो क्या करना है, प्रोसेस ऑलमोस्ट सेम ही रहेगा। ये फोर है, उससे एक छोटा नंबर, उसके बाद अल्टरनेट नंबर का प्रोडक्ट। ये सिक्स है, इससे एक छोटा नंबर, उसके बाद अल्टरनेट नंबर का प्रोडक्ट, फिर दोनों का सम सिक्स प्लस फोर टेन, और टेन से ही स्टार्ट करके alternate number ten eight six four and two. इसमें चेंज ये आएगा कि लास्ट में आपको पाई बाई टू से मल्टीप्लाई करना है if both the powers of sine and cos are even. Clear? चलिए, तो ऊपर सारे ओड नंबर है, नीचे सारे इवन नंबर है, तो कट तो कुछ भी नहीं होने वाला है। ऊपर है थ्री थ्री जा नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव पाई, और डिनोमिनेटर में अगर मैं सबका प्रोडक्ट करूं तो eight into six into four into four six seven six eight zero, ये होगा आंसर। चलिए एक और देखते हैं जिसमें दोनों पावर्स इवन होंगे। Zero to pi by two, sine का पावर मान लीजिए सिक्स एक्स है एंड कोस का स्क्वायर है, तो क्या करें, सिक्स से एक छोटा नंबर, फिर अल्टरनेट नंबर का प्रोडक्ट, टू से एक छोटा नंबर तो वन ही होगा, और six plus two eight, eight से स्टार्ट करते हुए अल्टरनेट नंबर का product six sorry eight six four and two, and दोनों इवन है तो पाई बाई टू से मल्टीप्लाई करना भूलना नहीं है। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और डिनोमिनेटर में eight six four two, eight six four two and एक और पाई बाई टू वाला two, seven six eight again. Clear? एक और लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number twelve. Zero to pi by two, sine का पावर सिक्स एक्स इंटू कोस का पावर भी सिक्स एक्स, चलो दोनों इवन है सेम, सिक्स एक छोटा नंबर फाइव थ्री वन, सिक्स एक छोटा नंबर फाइव थ्री वन, डिनोमिनेटर में दोनों का सम ट्वेल्व, और ट्वेल्व से स्टार्ट करके अल्टरनेट नंबर का product, so ten into eight into six into four into two. Clear? अब आप इसको अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव इंटू थ्री थ्री ज़ा नाइन, न्यूमरेटर में रहेगा टू टू। अच्छा इसमें तो कट हो सकता है भाई साहब, एक मिनट, फाइव टू ज़ा टेन एंड बस और तो शायद कुछ नहीं है। थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, डिनोमिनेटर में है ट्वेल्व इंटू टेन की जगह पे टू आ चुका है, into eight into six into four into two and एक और बात हम भूल रहे हैं इंटू पाई बाई टू, तो इंटू टू एक और ओ, तो इधर आ जाएगा one eight four three two into pi. Clear? इसके पहले वाले में भी देख लेते हैं कि यहाँ लास्ट में हम ये टू तो आ चुका है, मल्टीप्लिकेशन में पाई लिखना भूल गए थे। क्लियर? तो ये सारे क्वेश्चंस आपने देखे जिसमें हमने पहले जो तीन क्वेश्चन है, पहले तो ट्रिक समझा, zero to pi by two का लिमिट, साइन कोस का प्रोडक्ट और दोनों का पावर नेचुरल नंबर होना चाहिए। दो केस बनेंगे, दोनों इवन है कि दोनों इवन नहीं है। प्रोसेस दोनों ही केस में सेम है, लेकिन दोनों पावर अगर इवन है तो पाई बाई टू से मल्टीप्लाई करना है। तो पहले तीन केस में हमने इवन ऑड इवन देखा, उसके बाद वाले तीन क्वेश्चन में हमने इवन ऑड देखा, उसके बाद वाले तीन क्वेश्चन में दोनों ऑड देखा और लास्ट में तीन क्वेश्चन जिसमें दोनों पावर इवन है, ऐसे क्वेश्चंस देखे। क्लियर? चलिए चलिए तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आज का वीडियो आपको बहुत इंटरेस्टिंग एंड एंजॉयबल लगा होगा एंड इस वीडियो में जो डिस्कशन हमने किया है वो आपको अपने आने वाले एग्जाम में, टेस्ट में और जब भी आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होंगे उसमें यूजफुल होंगे। आ, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट ट्रिक के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.